1991 क्या हुआ था 1991 में? क्यों इंडिया की इकोनॉमी बर्बाद होने वाली थी? We were almost bankrupt, we were not having money to pay back the debt. जो हमने लोन्स लिए हुए थे वो पे बैक करने के पैसे नहीं थे। कारण क्या थे इसके? एक बार फिर से कारण बताने लगा हूं, सो that जब भी आप एलपीजी चैप्टर पढ़ोगे, Economic Reforms चैप्टर पढ़ोगे इकोनॉमी का, तो आपको सारी कहानी फ्लैशबैक कर जाएगी। So pay attention now. So what happened was there was a balance of payment crisis. What is balance of payment first of all? Balance of payment is the account of a country, let's say India का account with rest of the world. सारी दुनिया के साथ जितना पैसा लिया, जितना दिया, इंपोर्ट किए, एक्सपोर्ट किए, लोन्स लिए, लोन्स दिए, हमारे इंडियंस ने वहां से हमें पैसा भेज दिया, यहां पे रहने वाले नेपालीज, अफगान्स, व्हाटएवर, उन्होंने अपना पैसा अपने फैमिलीज को भेज दिया, इन सब का हमने बैलेंस बना लिया। It is known as balance of payment. So it is India and rest of the world. तो ये इंटरनेशनल बात हो गई, right? So there was number one, balance of payment crisis. क्यों हुआ था ये भी बात कर लेते हैं। सेकंड क्राइसिस क्या था? Fiscal deficit was very high. हमारा जो फिस्कल डेफिसिट था यानी सरकारा घा-, सरकारी घाटा था वो बहुत ज्यादा हाई हो गया। Third was, third was what? It was hyper inflation. Inflation hyper हो गई, इतनी ज्यादा तेजी से महंगाई बढ़ रही है कि कंट्रोल में नहीं आ रही है। So these were the three things that happened. क्यों हुआ था? Because Indian economy 1950 से लेकर 1990s तक जो इकोनॉमिक मॉडल फॉलो करती थी वो बहुत डरा सहमा इकोनॉमिक मॉडल था, जिसमें हमने बाहर से foreign investment लेना एक बुरी बात बना दी। देश की जो वेल्थ थी, देश का जो कैपिटल था वो तो अंग्रेज ले गए थे, ड्रेन ऑफ वेल्थ थियरी। अब कैसे ग्रो करेंगे? कैपिटल तो चाहिए, कैपिटल हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं because we evolved ourselves after 1950s as a socialist economy, sort of socialist economy, right? So India की जो इकोनॉमी थी वो बहुत स्लो, बहुत you know, uh, धीरे ग्रो कर पा रही थी। Then came Rajiv Gandhi. Among, among all the bad things, Rajiv Gandhi ने क्या किया? राजीव गांधी ने इंडियन इकोनॉमी को ओपन अप करना स्टार्ट किया। इंडियन इकोनॉमी को जब ओपन किया, लिबरलाइज किया हल्का सा, what happened? इंपोर्ट्स करने आसान कर दिए, एक्सपोर्ट्स करने भी आसान कर दिए, तो इंपोर्ट्स होने लगे, लेकिन एक्सपोर्ट करने लायक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी ही नहीं थी।
सो इंपोर्ट बहुत ज्यादा हो गए, एक्सपोर्ट अभी नहीं हो पा रहे हैं। सो क्या करेगी भारत सरकार? भारत सरकार अब अपनी एक्सपोर्ट कैपेबिलिटीज के ऊपर काम करना स्टार्ट करेगी। लेकिन इससे पहले कि कुछ कर पाती, what happened, Saddam Hussein who was ruling Iraq, उसने अटैक कर दिया कुवैत के ऊपर, राइट। तो उससे हमें क्या लेना देना? हमें ये लेना देना हुआ कि जब भी मिडल ईस्ट के अंदर, वेस्ट एशिया के अंदर कोई भी कंफ्लिक्ट स्टार्ट हो जाएगा तो यहां से आता है सारी दुनिया का तेल, oil, and as a result oil becomes very expensive. और जब ऑयल एक्सपेंसिव हो जाए, सारी इकोनॉमी चलती किस चीज के ऊपर है? ऑयल के ऊपर। अब आपको सेम अमाउंट ऑफ ऑयल खरीदने के लिए बहुत सारे पैसे देने पड़ रहे हैं, पैसे तो है नहीं, बिकॉज ऑलरेडी इंपोर्ट बहुत हो गया था, एक्सपोर्ट करने लायक चीज नहीं थी, तो कब तक आप पैसे देते रहोगे? अब सेम ऑयल के लिए आपको ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं, सारी इकोनॉमी के अंदर महंगाई हो गई। Are you getting my point? और फिर मिडिल ईस्ट में रहने वाले जितने भी इंडियंस थे जो इंडिया में पैसा भेजा करते थे, अब वो भी सारे खतरे में हैं। पैसे तो उन्होंने क्या भेजने थे, वहां पर वॉर स्टार्ट हो गई है, वॉर स्टार्ट हो गई है तो वो पैसा भी कम भेज रहे हैं। सो, जो रेमिटेंसेस थी, Indians they were sending money back to their home, वो भी कम हो गई। ऑयल के लिए ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है, इंडियन इकोनॉमी एक्सपोर्ट की कैपेबिलिटी है नहीं। सो, ऐसा चलता रहा because of this Gulf crisis. Gulf कौन सा गल्फ? पर्शियन गल्फ के आसपास जितनी भी कंट्रीज हैं, they are known as Gulf countries. तो इसको हम बोलते हैं Gulf crisis. We call this war that was started by Saddam Hussein of Iraq as Gulf War, right? So what happened here was कि हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट, हमारा फिस्कल डेफिसिट, हमारा inflation, everything was very bad and Indian economy के पास पैसा खत्म होने लगा। जैसा अभी रिसेंटली श्रीलंका के साथ हुआ है और जैसा आई थिंक 15-16 बार पाकिस्तान के साथ हो चुका है। इंडिया के साथ एक ही बार हुआ था 1991 में। उसके बाद इंडिया को लोन मिला, किससे? कौन देता है जब इकोनॉमीज बर्बाद होने वाली होती हैं तो लोन कौन देता है? लोन देता है International Monetary Fund. So International Monetary Fund ने लोन दिया और उसमें बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा रोल निभाया। Like for instance the prime minister of the country who was PV Narasimha Rao, who was a finance minister. कौन व्यक्ति थे जिनको फाइनेंस मिनिस्टर बना के लाया गया? If you have visited the institute, आपने देखा होगा कि रिसेंटली उनकी एक इमेज, हिस्टोरिकल इमेज ऐड की गई है in the institute. Have you seen that where he is signing to take over as the finance minister?
तो he is dr manmohan singh. और ये सरकार क्या बन गई? ये बन गई राव मनमोहन सरकार। तो प्राइम मिनिस्टर ने इनको पूरी फ्रीडम दी, फाइनेंस मिनिस्टर ने नया बजट पेश किया, इंडिया की इकोनॉमी को लिबरलाइज, प्राइवेटाइज और ग्लोबलाइज करना स्टार्ट किया। dr manmohan singh काफी सालों से इंडियन गवर्नमेंट को बोल रहे थे कि we need to open the economy, economic reforms करने की जरूरत है और we will be too late. China ने Economic Reforms कब किए थे? 1985 में स्टार्ट कर दिए थे ओपन डोर पॉलिसी लाकर। As a result Chinese reforms हमसे थोड़ी देर पहले स्टार्ट हो गए। Now this article talks about a person जिनके बारे में बात नहीं होती है। He was the governor of Reserve Bank of India, S Venkataraman, an IAS officer, जिनको बनाया गया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर जब again Indian economy was about to get bankrupt. बहुत जबरदस्त क्राइसिस से गुजर रही थी Indian economy. Current account deficit was 3% of the GDP, उसको 3% ऑफ जीडीपी से 0.3% ऑफ जीडीपी लेके आने वाले ये व्यक्ति थे। तो इन्होंने बहुत अच्छे से मैनेज किया और जो गोल्ड वगैरह आरबीआई के पास था वो दुनिया के डिफरेंट बैंक्स को दिया गया, बदले में लोन लिए गए because nobody was ready to give us loans, so we had to give money to get back loans. Right, Jashan is saying scam 1992। हाँ, उसमें भी, उस समय भी he was the person in charge of Reserve Bank of India. That is why इनका जो एग्जिट था एज अ गवर्नर वो बहुत ग्लोरियस नहीं था। स्कैम, द हर्षद मेहता स्कैम, उसकी बात चल रही है। तो उस समय भी ये आरबीआई गवर्नर थे। और जब भी कोई बैंक बर्बाद हो जाता है, जब पंजाब नेशनल बैंक से नीरव मोदी पैसा लेके भाग गया था, विजय माल्या भाग गया था, तो उस समय आरबीआई गवर्नर्स को रिस्पॉन्सिबल माना जाता है that you were suppose to regulate the banks and you failed in your duty. उस समय SEBI was not very powerful, उस समय भी इनसे ये एक्सपेक्टेशन थी कि you were suppose to regulate and control such people, right? So this was the article about Mr. S. Venkataramanan, the governor of Reserve Bank of India at that point of time, जब इंडिया ने ट्रांजिशन किया from being a very controlled, very non-liberal economy, जहां पर ease of doing business was very bad, and today we are one such economy which is considered one of the best countries to invest in worldwide. इससे पहले चाइना थी, China is not doing good from last many years now. तो पूरी दुनिया में कौन सी ऐसी डेवलपिंग इमर्जिंग इकोनॉमी बच जाती है जहां पर सारे इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं इस समय? It is India. तो आपको हर दिन अगर शेयर मार्केट्स को फॉलो करते हो, every day there is new record.